ब्रह्मा विष्णु महेश अजर अमर नहीं हैं। इनका भी आविर्भाव अर्थात जन्म तथा तिरोभाव अर्थात मृत्यु होती है। प्रमाण के लिए देखिए देवी भागवत महापुराण।
ब्रह्मा, मैं, विष्णु और शिव, ये तुम्हारी प्रभाव से जन्मवान है। तो हम तो जन्मवान है, हमारा तो जन्म होता है और मरते हैं, नित्य नहीं है, हम अविनाशी नहीं है। फिर इंद्रादि दूसरे देवता नित्य किस प्रकार हो सकते हैं?
कृपया अवश्य सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के अमृत वचन।
जरा माने वृद्धावस्था के दुख से, मरण माने मृत्यु, जरा और मरण से छूटने का जो प्रयत्न करते हैं ते ब्रह्म तत्व विदु, वो उस तत्व ब्रह्म को जानते हैं और सारे अध्यात्म से परिचित हैं और सभी कर्मों से परिचित प्राणी ही यहाँ की किसी वस्तु की डिमांड नहीं करता, केवल जरा यानी बुढ़ापे के दुख से कि फिर और मरण से छूटने का प्रयत्न करते हैं। आठवें अध्याय के प्रथम मंत्र में अर्जुन ने पूछा फिर किम तत्ब्रह्म, वो तत्ब्रह्म क्या है? आठवें अध्याय के तीसरे श्लोक में गीता ज्ञानदाता ने कहा कि वो परम अक्षर ब्रह्म है, यानी गीता ज्ञानदाता से अन्य है। और गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर पांच और सात में गीता ज्ञानदाता अपनी भक्ति करने को कहता है कि मेरी साधना कर। गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर तेरह में वो अपनी भक्ति विधि बताता है। ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म विहारण माम अनुस्मरन ये प्रयति तजन देहम सयाति परमाम गतिम। मेरे सत्र की जो परम गति प्राप्त होगी वो मेरा एको मंत्र है, नथिंग एल्स, मुझ ब्रह्म का। आठवें अध्याय के पांच और सात में तो अपने विषय बताता है कि मेरी भक्ति कर मुझे प्राप्त होगा और युद्ध भी करना पड़ेगा, शांति नाम की चीज नहीं। अठारहवें अध्याय के बासठवें श्लोक में कहा कि यदि तूने परम शांति चाहिए और वो सनातन परम धाम चाहिए। पंद्रहवें अध्याय के चौथे श्लोक में कहा है कि तत्वदर्शी संत की प्राप्ति के उपरांत परमेश्वर के उस परम पद की खोज करनी चाहिए, जहाँ जाने के बाद साधक फिर लौटकर कभी संसार में नहीं आते। और जिस परमात्मा ने सब ब्रह्मांडों की रचना की है और उसी की भक्ति करो, अन्य की नहीं।
उसकी प्राप्ति करनी है तो उस परमेश्वर की शरण में जाओ। गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर सात में स्पष्ट कर दिया उसने कि मेरी भक्ति कर, मुझे प्राप्त होगा, लेकिन युद्ध करना पड़ेगा। युद्ध भी कर और मेरा सिमरण भी कर। तो युद्ध जहां है वहां शांति खाक है। वो युद्ध से तो कांप कर अर्जुन मना करे था कि मैं नहीं लड़ना चाहता, भीख मांग के खा लूंगा, हम राज भी त्याग देंगे, भिखारी बन जाएंगे, पर ये नाश नहीं करूंगा। इस काल ने जबरदस्ती डरा धमका के उल्टी सुल्टी बकवास गढ़ के और युद्ध करवा के छोड़ा। अब आठवें अध्याय के आठ नौ दस में गीता ज्ञानदाता कहता है, यदि तूने उस परम शांति की प्राप्त करनी है, उस परमात्मा के पास जाना है, तो उसकी सत्रहवें अध्याय के तेईसवें श्लोक में बताया कि उस, उसकी प्राप्ति का ओम तत्सत इति निर्देश है ब्रह्मण त्रिविध समर्थ है। उसके विषय में उसने स्वयं बता दिया कि मैं नहीं जानता, किसी तत्वदर्शी संत से पूछो। तो उसकी साधना करनी है तो वो मंत्र है। आठवें अध्याय के आठ नौ दस में तीनों मंत्रों में उस परम अक्षर ब्रह्म के लिए बताया कि उसकी भक्ति करेगा तो उस परम अक्षर ब्रह्म को प्राप्त होगा, उस पूर्ण परमात्मा को प्राप्त होगा, जहां जाने के बाद साधक फिर लौटकर कभी संसार में नहीं आते। तो यहाँ गीता अध्याय नंबर सात के श्लोक नंबर उन्नीस में यह स्पष्ट कर रहा है कि बहुनाम जन्मानाम अंते ज्ञानवान माम प्रपद्यते। सातवें अध्याय के बारह से पंद्रह तक तो स्पष्ट कर ही दिया, तीनों गुणों रजगुण ब्रह्मा सतगुण विष्णु तमगुण शिव जी की साधना करने वाले राक्षस स्वभाव को धारण किए हुए मनुष्यों में नीच दूषित कर्म करने वाले मूर्ख हैं। फिर अपने विषय में कहता है मेरे चार प्रकार की साधक मेरी साधना करते हैं, अर्थार्थी, आर्त, जिज्ञासु और ज्ञानी। अर्थार्थी, आर्त और जिज्ञासु को रिजेक्ट करता है कि भक्त नहीं है। ज्ञानी मेरी आत्मा है, ज्ञानी मुझे अच्छे लगते हैं और उनको मैं अच्छा लगता हूं क्योंकि वो मेरे लिए ही तड़फ रहे हैं। लेकिन उनको तत्वदर्शी संत ना मिलने से वो मेरे वाली अनुत्तम घटिया अश्रेष्ठ गति में आश्रित रहे। तो पुण्यात्मा दास आपको ये बताना चाहता था कि आप कितने पुण्यकर्मी प्राणी हो कि आपको वो संत मिल गया जो वासुदेव का ज्ञान रखता है, और आप कितने पुण्यकर्मी प्राणी हो ये आपको ज्ञान नहीं, इस दास को पता है। अब जो प्रसंग हम उसी पर आते हैं। अब जैसे एक जिसमें आदरणीय गरीबदास साहिब जी गांव छुड़ानी जिला झज्जर वाले परमात्मा की प्यारी आत्मा, गांव छुड़ानी में एक किसान थे, जाट थे और अपना धंधा करा करते खेती बाड़ी का।
जैसा भी ऐसी वेशभूषा थी जैसे आम हरियाणा की धोती कुर्ता पहना करते थे, बिल्कुल एक सिंपल किसान जैसे होते हैं। और हमने संत की परिभाषा मान रखी है, दाढ़ी बढ़ा रखी हो, सिर पर बड़ी बड़ी जटा हो, शरीर पर तन पर राख रमा रखी हो कि तो धूणे ला के बैठा हो, हाँ, या लाल पीले कपड़े कर रखे हो, या कति मुंड मुंडवा रखा हो, दो चार तिलक ला रखे हो, गली गले में पांच सात माला पहन रखी हो। तो हमने संत की वेशभूषा ऐसी मान रखी थी। और गरीबदास साहिब जी को परमात्मा मिले, सतलोक दिखाया, वो मूल मंत्र दे दिए सारे, वो भक्ति करा करते थे। और परमात्मा ने कहा था कि जो बर्मा पंथ गरीबदास का आवेगा उसमें मेरी महिमा की वाणी पुनः प्रकट होंगी। तो गरीबदास जी के द्वारा परमेश्वर ने अपना यथार्थ ज्ञान पुनः प्रकट करवाया, क्योंकि उनको मालूम था कि कबीर सागर के अंदर ये कबीर के ग्यारह बारह पंथ कुछ घुसपैठ करेंगे और यथार्थ ज्ञान को कुछ उसमें फेरबदल कर देंगे। तो परमेश्वर ने दोबारा वो ज्ञान कवा दिया और ऐसी जगह सुरक्षित रख दिया। गरीबदास जी द्वारा लिखा हुआ एक ग्रंथ है और उसके विषय में दास तो गरीबदास पंथ से ही अलग हुआ है। खूब जानकारी थी कि किस सब ने ये बता रखा था कि गरीबदास जी ने जो वाणी लिख रखी है, किसी ने मात्रा भी गलत लिख दी और कोई फेरबदल कर दिया वाणी में तो उसका बहुत बुरा हाल होगा। एक संत ने, डालदास नाम का एक संत था, उसने गरीबदास जी की वाणी में एक ऐसी, जैसे अपने बच्चों को माता पिता भी गाली दे देते हैं, तो वो उसमें ऐसी कुछ भाषा लिख प्रयोग कर रखी है धमकाने के लिए कि चेतावनी में चूक नहीं और क्या देऊं गाली, कि कहना था बहुत कुछ कह दिया और गाली दूं तुम्हारे को, इस तरह की और भी कुछ है। तो उसने सोचा कि ये अब अंदर से शब्द हैं, इनको निकाल देता हूँ। उसने मूल ग्रंथ हाथ से लिखा जाता था, तो लिख तो पहले रखा था, वो बाद में हुआ था। उसने संशोधन करना चाहा, उसको पैरालिसिस हो गया और उसने सब जगह बता दिया कि भाई इस ग्रंथ की किसी भी वाणी को छेड़ना मत, मेरी दुर्दशा इसी कारण से हुई है। और छुडानी के अंदर उसकी एक अलग से मकान भी बना हुआ, दयाल दास कोठी बोल रहे उसने। तो उस परमात्मा ने ऐसा झटका दिया कि गरीबदास के पंथ में इस ग्रंथ साहब में किसी ने अढ़ाई सौ वर्ष हो गए, किसी ने मात्रा भी गलत नहीं की, जो आज अपने पास सुरक्षित है। तो गरीबदास साहिब जी ने वाणी लिखवा दी थी। एक गोपाल दास नाम के दादू पंथी संत थे, बने हुए थे, उन्होंने ये लिखा था, ग्रंथ साहब तैयार हाथ से लिख दिया था। और उसी में से कुछ अंश निकाल कर, जैसे जपजी साहब बना रखा है गुरु ग्रंथ साहब से, और गीता जी का कोई निकाल लेते हैं, पांच चार श्लोक रोज कर लेते हैं, ऐसे ही गरीबदास जी की वाणी से ब्रह्मवेदी वगैरह, ये जैसे हम आपको नितनेम के लिए देते हैं भक्ति बोध के माध्यम से, ऐसे वो गरीबदास जी के शिष्य जो थे वो ऐसे जाप किया करते थे, नितनेम ऐसे ही करते थे सुबह सुबह। तो वो लुधियाना के पास एक गांव है वासियर, उस वासियर गांव में बाहर बैठ कर कोई सफर कर रहा था, कहीं जा रहा था आगे, पहले पैदल चला करते थे। तो उसने एक तालाब देखा, तालाब के ऊपर नहा के और बैठ के उस, वहाँ उसके किनारे और अपना नितनेम करने लग गया, जैसे आप डेली करते हो सुबह सुबह का। उसमें ब्रह्मवेदी पढ़ रहा था वो ऊंचे स्वर में, रात की शांत सुबह सुबह वक्त से बहुत अच्छी सुंदर दूर तक मधुर आवाज से पढ़ रहा था। और परमात्मा की वाणी तो आत्मा को खींचती है। एक राम राय नाम का सरदार जी था और वो संतों की वाणी के बड़े दीवाने होते हैं। उसने देखा कि प्यारी प्यारी वाणी, संत की वाणी कहाँ से उच्चारित हो रही है। वो धीरे धीरे वहीं पहुंच गया। जब उसने अपना नितनेम कर लिया तो उससे पूछा कि भक्त, ये ऐसी प्यारी वाणी किसकी है? उस संत ने, भक्त ने बताया कि मेरे पूज्य गुरुदेव जी श्री संत गरीबदास महाराज जी की है। तो संत उसने राम राय जी ने पूछा सरदार जी ने कि भाई ये संत अब चोले में हैं या चोला छोड़ गए, शरीर छोड़ गए? भक्त ने बताया जी विद्यमान है और गांव छुडानी में ऐसे ऐसे गरीबदास महाराज के नाम से छोटा सा गांव है, किसी ने पूछ लेना। उसे लेकर एड्रेस कहाँ कहाँ से जाना होता चल पड़ा। अब उसने गरीबदास महाराज सुना था, उसने सोचा महाराज की परिभाषा वो जैसा मानते हैं हम, इस जटा हो लटा हो, बड़े बड़े हाँ कानों मुद्रा हो, चमटा हो, लाल पीले कपड़े हो, इस तरह सोच कर चल पड़ा। अब सुबह सुबह गांव छुडानी पहुंच गया। गरीबदास जी अपने खेतों में गए हुए थे, पशुओं का चारा ले आते थे, घूमने भी जाते थे। और उधर से दिन के समय आसपास के जो उनके शिष्य थे, दो चार गांव से वो आ जाते थे, दस दस पांच भक्त वहां भी बैठ जाते थे, उनका इंतजार करते थे। तो उस समय वो भक्त इंतजार कर रहे थे, गरीबदास जी गांव खेतों में गए हुए थे सैर सपट्टे को सुबह सुबह। और गरीबदास जी के विषय में ऐसा था, वो आ जाते तो घंटे आध घंटे में आ जा, नहीं तो शाम तक भी ना आते। कई कई बार ऐसे मस्त अपने बैठ जाते खेतों में, भजन करते रहते या अपने खेतों में काम करने लग जाते थे। ज्यों ही वो राम राय वहां पहुंचा, राम राय का एक उर्फ नाम था झुमकरा। गांव में जैसे वो वो ऐसा ही ऐसे ही मनचलाहा व्यक्ति था, लेकिन था श्रद्धालु, इसलिए उसको झुमकरा कहने लगे। झुमकरा यानी जो छोटी छोटी बातों पर कभी किसी पर मस्त हो जा, किसी कभी किसी पर झूम जा, यानी डगमग सा व्यक्ति था, इसलिए उसको झुमकरा भी कहते थे। वास्तविक नाम था राम राय।
उन उसने पूछा गांव में कि अभी गरीबदास महाराज का कहाँ है डेरा। एक व्यक्ति ने बता दिया सामने चले जाओ, वो मकान है उनका पक्का। तो वहां पहुंचा, वहां पांच चार भगत बैठे थे। उनसे पूछा भाई महाराज गरीबदास जी से मिलना है। उन्होंने कहा कि आ जाओ भक्त, बैठ जाओ सरदार जी, महाराज जी घूमन गए हैं सैर सपट्टे को। तो उसने पूछा भाई कितनी देर में आएंगे? अक ये तो कह नहीं सकते, उनकी मर्जी है, आओ तभी आ जाना, तो दोपहर और देर भी कर सकते हैं। उसने सोचा मैं ढाई सौ तीन सौ चार सौ किलोमीटर आ गया हूँ और संत के दर्शन करके भोजन पाऊंगा। उसने पूछा कि महाराज जी किधर गए, मैं वहीं दर्शन करूंगा, पीछे मैं बात करूंगा। उन्होंने बता दिया सीधे चले जाओ, रास्ता है, सीधा रास्ता जाएगा और आगे एक झोंपड़ी है रास्ते के ऊपर ही, वहां उनका अरहट है अपना खेतों में पानी चलाने का, और वहां मिल सकते हैं। वो चल पड़ा उसी रास्ते। आगे से गरीबदास जी पशुओं का चारा सिर पर रखकर, किसान थे वो तो धोती कुर्ता जैसा हम पहनावा यहाँ का था, आ रहे थे। तो उसी ने पूछा, राम राय ने पूछा गरीबदास जी को किसान समझ के कि एक किसान, मैंने गरीबदास महाराज जी से मिलना है, उनके खेत कहाँ हैं? अब वो तो गरीबदास जी तो अंतर्यामी थे, जान गए कि भगत के मन में साधु संत महाराज की कैसी आइडेंटिटी बना रहा है ये, और यदि मैं अब न्यू कह दूंगा कि मैं हूं वो गरीबदास, तो ये यहीं से वापस हो लेगा, ये घर भी नहीं चलेगा। इसलिए गरीबदास जी ने कहा कि आ जाओ भक्त, मेरे साथ आ जाओ, मैं आपको गरीबदास से मिलाऊंगा। तो उसने कहा जी वो इधर खेतों में गए, बताओ हक नहीं, आ जा मेरे साथ तुम। वो आ गया वापस। जो ही गरीबदास जी सिर पे चारा लिए हुए थे, पशुओं का जवार का पूरा बरोटा बंडल, तो वहां बैठे भगत, पहले दंडोत प्रणाम किया गरीबदास जी को, जो उनके शिष्य बाहर के गांव से आए थे। गांव वाले नहीं थे उनसे में उनके इतने, ये कुदरती हुआ कर दीवे तला अंधेरा होता ही है, दीवे के नीचे अंधेरा ही रहा करता था। तो राम राय ने सोचा भी ये कोई चौधरी साहब होगा और ये इसके नौकर नाकर हैं। उसने पूछा उन भक्तों से, राम राय ने, कौन है ये? तो वो कहने लगे यही तो है गरीबदास जी महाराज। अब उस राम राय ने सोचा भाई देख तीन सौ ढाई सौ चार सौ किलोमीटर आया, हरियो महाराज जी पाया, खुदा पहाड़ निकली चुईया, यानी ना इसका को माला पैर रखी, ना इसने सिर पर जटा रख रखी, ना यू कोई और एक भी लक्षण को नहीं साधु वाला था। लेकिन वो पहुंच गया था ठिकाने।
गरीबदास जी ने वो सभी भक्तों को इधर उधर भेज दिया, किसी को बैलों को पानी पिलाने के लिए, किसी को चारा डालने के लिए, किसी को भाई एक बाल्टी पानी भर जाओ मेरे लिए मैं नहाऊंगा। और उसको कहा बैठ जा भाई राम राय, नाम भी नहीं पूछा था, परमात्मा ने कहा बैठ जा जो मकरा, दो मिनट बात करूंगा तेरे तो पाछे में। अब ये इस बात से प्रभावित हुआ कि मैंने नाम भी ना बताया, इसने दोनों नाम बता दिए, शायद तक कोई जानकार आदमी, इसलिए वो बैठ गया ना चला भी जाता। जब गरीबदास जी स्नान करने लगे और उंगली के कोई रहट रूट में आके चोट लग गई थी खेत में काम करते समय, उसका पट्टी बांध रखी थी गरीबदास जी ने। तो जब स्नान करके धोती बांधने लगे, धोती से ही एक अंश छोटा सा पल्ला ऐसे बांधते हैं बेल्ट की तरह, हमारे यहाँ हरियाणा में उसको अड़बंद बोलते हैं। धोती तो उन्होंने जैसे तैसे लपेट ली तागड़ी में। उस राम राय से कहा कि राम राय झुमकरा आइए सरदार जी, मेरी उंगली का चोट लाग गई और या बेल्ट बांध दे मेरी धोती की, अड़बंद बांधने लगे। और वो कैसे होता था, अब वो बड़ी धोती है ये तो ऐसे एग्जाम्पल देता हूं आपको। अब वो ऐसे कर लेते थे धोती के कुछ अंश को, उसी में से अलग से एक किनारे को, और ऐसे बांधते थे पेट के ऊपर गए। जो मकरा जी राम राय को कहा कि ले गांठ लगा दे, उसने चारों तरफ से शरीर के करके और गांठ लानी चाहिए, वह गांठ जो है शरीर में से निकल आई धोती गरीबदास जी के, और उस धोती के गांठ लग गई। उसने सोचा धोखा लग गया तेरा, दूसरा फेर कर फटाफट। उसने दोबारा फिर ऐसे किया, फिर वह गांठ धोती के लागी गरीबदास जी के शरीर से निकल आई। अब तीसरी बार जब वो कोशिश करने लग गया, जब क्योंकि वो राम राय था, वो श्री कृष्ण विष्णु जी का पुजारी था। गरीबदास जी ने कहा रे राम राय, राम राय यानी झुमकरा, मैं तो तेरे जैसा ही किसान हूं, क्योंकि राम राय जो था वो भी 900 बीघे का मालिक था, किसान था। 900 बीघा, पहले बीघा बहुत बड़ा होता था, यानी आज के पौने तीन बीघा और उस समय का एक बीघा, यानी डेढ़ बीघा का किला बन जाता, ये समझ लो। 900 बीघा का मालिक था कौन? राम राय सरदार जी। और गरीबदास जी थे साढ़े तेरह सौ बीघा जमीन के किसान थे, यानी पच्चीस सौ ढाई हजार किले एकड़ समझ लो, यानी ढाई हजार बीघा के मालिक थे। ढाई हजार बीघा, बड़े बीघा जो बोले जाते थे, यानी साढ़े तेरह सौ के लगभग किले बनते हैं। इतने बड़े किसान थे गरीबदास जी, और वो 900 बीघा का जमींदार था। तो उसने ये आइडिया लगा रखा था, ये सुना हुआ भक्तों से दो चार मिनट बात हुई जब गरीबदास जी नहा रहे थे, और फिर वो चले गए, गरीबदास जी ने भेज दिया जाओ तुम फलाना काम कर लो, कि ये बहुत बड़े किसान हैं, ढाई हजार बीघा जमीन है इनका और बड़े पहुंचे हुए महात्मा भी हैं। तो राम राय ये सोच रहा था कि वो मेरे कैसा किसान है, ये इसके नौकर नाकर होंगे और यहाँ पर, और ये इसके गुण गा, गा रहे हैं। तो उसने जब गरीबदास जी ने कहा कि राम राय मैं तेरे जैसा व्यक्ति हूँ, किसान हूँ, पर धोती का गांठ क्यों ना लगती तेरे ते। जब उसने ऊपर ने देखा तो लीला होती है, परमात्मा ने वो शरण में लेना था। गरीबदास जी के सिर पर ऊपर का हिस्सा विष्णु जी का रूप हो गया और वो चारों हाथ हो गए, सिर पर मुकुट और छतर, वो सुदर्शन चक्कर घूम रहा था। राम राय ने चरण पकड़ लिए। थोड़ी देर में फिर देखा तो गरीबदास जी, तो उसने सोचा तेरे मन में वैसे तेरी अपनी ही सोच होगी या ये तो वैसे लग गया तेरा धोखा। और फिर वो उसके शरीर से निकल रही थी कि ये कोई जादूगर होगा, उसके मन में यहाँ अभी तक ये सेटिंग थी। फिर गरीबदास जी बैठ के कहा जा खाना खा पहले, फिर दो बात कराएंगे सत्संग की। गरीबदास जी ने चार घंटे सत्संग सुना उसको, सृष्टि रचना से लेकर यहाँ तक ब्रह्मा विष्णु महेश की सारी सतीथि बता दी, और किन मंत्रों से मोक्ष होगा ये इनसे जाप नहीं, और नानक साहिब जी ने कौन से मंत्र जाप किए थे वो तुम्हारे हाथ नहीं। तो तब उसने राम राय ने कहा था कि हे भगवान ये ज्ञान ओए होए आज तक किसी ने नहीं बताया, परमात्मा ये कहाँ छुपा था, क्या किसी को नहीं पता? परमात्मा गरीबदास जी कहते हैं कोटों मध्य कोई नहीं रे झुमकरा, अरबों में कोई गरक सुनो रे झुमकरा, तत्व भेद कोई ना कह रे झुमकरा, ये पैसे ऊपर नाच सुनो रे झुमकरा। कि इस तत्व भेद से कोई परिचित नहीं है, ये सिर्फ पैसे के लालच में जंतर मंतर करते फिरते हैं ये संत। और कहते हैं करोड़ों में, करोड़ मनुष्यों में तुझे तत्वदर्शी संत नहीं मिलेगा, अरबों में कोई गुरु, अरबों में गरक mean complete in all respect. जैसे छोटा मोटा ज्ञान तो कबीरपंथी नकली भी रखते हैं, लेकिन इनके पास मंत्र नहीं, इनके पास अधिकार नहीं नाम देने का। तो बता, जैसे एक गांव में यदि पांच हजार, एक गांव में पांच हजार आबादी है ना, तो उसमें कम से कम भी चार हजार गुरु पावेंगे। कैसे पावेंगे? जैसे किसी के, किसी बहन के बालक का दिक्कत हो रही है, एक बुढ़िया आवेगी पड़ोसन, ए बेटी इसका बाहर लीका हो गया, इसके ऐसे सवा रुपया रख दे बोल गए। दूसरी आओगी भीतर लीका बतावेगी, चौथी बतावेगी होई को मोई का बता देगी, इसका फलानी कर दे, कोई कहेगी चौराहे की माटी ला के इसके ऊपर के फेंक दे। यानी ये सारे ग्रुप जैसे कर्म करते हैं, लेकिन कख नहीं पता।
कोई रामकृष्ण की साधना बताता है, कोई किसी की बताता है। तो इस प्रकार के कहते हैं करोड़ मार्गदर्शकों में भी तुझे कोई संत नहीं मिलेगा, अरबों में कोई गोरख सुनो रहा जो मकरा। तो इसी प्रकार गीता अध्याय नंबर सात के श्लोक नंबर उन्नीस में कहा है कि बहु नाम जन्मानाम अंते ज्ञानवान माम पर्वते और वासुदेव सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभ है। तो पुणात्माओं, ये दास है वो महात्मा, और वो अरबों में एक ये दास है। और आपका सौभाग्य है, आपको ये आज दास आपको ये बताना चाह रहा था कि आप आम आत्मा नहीं हो, आप परमात्मा की विशेष प्रिय आत्मा हो, क्योंकि अभी तक आपने ज्ञान का पता नहीं, अभी तक ये सूर्य उदय हुआ ही नहीं था सच्चे ज्ञान का। अब ये थोड़ा सा उदय हुआ है जिसके रोशनी में आप यहाँ तक पहुँच रहे हो। आप तक संदेश भेज रहे हैं परमात्मा को टीवी के माध्यम से, कोई भाई बहन के माध्यम से, या कोई बुक पुस्तक के माध्यम से। और आपको, आप वो पुण्यात्मा हैं कि आपको सतगुरु मिले और इस समय में ये मानव शरीर प्राप्त है। पुण्यात्माओं, सौभाग्य आपका, आप जी को ये अनमोल वचन सुनने को मिले और इन भक्तों के इन अनुभवों से जो परमात्मा सुख देता है, हम परमात्मा को इसलिए याद करते हैं कि जब तक हम शरीर में रहें, हमारा शरीर स्वस्थ रहे, हमारे बच्चे ठीक रहें, हमारे परिवार पर कोई आपदा ना आवे, तो इन सभी संकटों से केवल कबीर परमात्मा ही बचा सकते हैं। ना विष्णु जी बचा सकते, ना शंकर जी बचा सकते, क्योंकि ये सक्षम नहीं है, ये वासुदेव नहीं है, ये संकट मोचन नहीं है। कबीर परमात्मा वो समर्थ शक्ति है जिसके विषय में गरीबदास साहिब जी ने कहा है कि सतगुरु जो चाहे सो कर ही, क्योंकि परमात्मा यहाँ जब आते हैं वो सतगुरु भी रूप धारण करते हैं, सतगुरु की भूमिका भी करते हैं। यदि सतगुरु हैं तो परमात्मा ही हैं, और परमात्मा के ज्ञान से परिचित उनके कृपा पात्र भी सतगुरु होते हैं, और वो परमात्मा भी परमात्मा भी होते हैं। तो गरीबदास साहिब जी ने कहा था कि सतगुरु जो चाहे सो कर ही, और चौदह कोट दूत जमडर ही, ऊत भूत जम त्रास निवारे और चित्रगुप्त के कागज पाड़े। तो परमात्मा अपने भक्त की आयु भी बढ़ा देता है, लेकिन सच्ची लगन हो, नियमित रहे।
कबीर साहब कहते हैं, जब तक हंसा हमरी आना, काल लगे ना तेरा बाना। जब तक ये हंस आत्मा मेरी मर्यादा में रहेगा तब तक काल का अटैक आपके ऊपर नहीं हो पाएगा। हम मार खाते हैं, गफलत कर देते हैं, लोकलाज में आकर मर्यादा भंग कर देते हैं और फिर कहते हैं हमने नाम ले रखा था, हानि होगी। कभी नहीं हो सकती। दास का 19 वर्ष से अनुभव है इस परमात्मा के मार्ग में। वैसे तो 1988 से दास जुड़ा है, लेकिन 1994 से गुरुदेव ने जब से आदेश दिया है नाम देने का, और दिन दिन भी भक्तों ने सच्चे दिल से भक्ति की है, आज उनके वारे न्यारे कर रखे हैं। तो हम मार खाते हैं अपनी नालायकी के कारण। जैसे सीता ने मार खाई थी और उसको बता दिया था कि इस रेखा से बाहर मत जाना, और उसने यही सोचा था क्या फर्क पड़ता है, अभी आटा दे के आ जाऊंगी वापस। ऐसी आई वापस, दुनिया का नाश करा दिया और 12 वर्ष तक वहां पड़ी रही, सड़ती रही उस रावण की कैद में। तो पुण्यात्माओं, मर्यादा में रहना और भक्ति करना, 101 पीढ़ी पार हो जाएगी आपकी। बोलो सतगुरुदेव। परम पिता परमात्मा पूर्ण ब्रह्म सारी सृष्टि के रचनहार कबीर परमेश्वर जी की असीम कृपा से आप सभी पुण्यात्माएं सत्संग सुनने के लिए उपस्थित हुए। परमात्मा की वाणी में प्रमाण है कि लखबर सूरा जूझ ही, लखबर सावत दे, लखबर यति जहान में, तब सतगुरु शरणा ले। आज आपको जो समय प्राप्त है, आज आपको जो भक्ति विधि प्राप्त है, चाहे वो किसी भी कारण से सतलोक आश्रम बरवाला जिला हिसार हरियाणा में पहुंचा है, चाहे किसी भाई बहन के कहने से या कोई किसी संकट से दुखी या कोई ज्ञान से प्रेरित होकर यहाँ पहुंचे हैं, तो सभी पुण्य आत्माएं हैं। यहाँ आना आम आत्मा के बस की बात नहीं है। जब तक प्राणी के पूर्व जन्मों के शुभ संस्कार अत्यधिक नहीं होते तब तक वो सतगुरु प्राप्त नहीं कर सकता। और सतगुरु, सतगुरु और परमात्मा में अंतर नहीं होता।
प्रमाण दिया है कि लखबर सूरा जूझही, लखबर सावत दे, लखबर यति जहान में, तब सतगुरु शरणागि। आप सभी पुण्यात्माएं युगों युगों से परमात्मा पाने का भरसक प्रयत्न कर रहे हैं। आपने बहुत साधनाएं की, कभी ना कभी आप परमेश्वर कबीर जी की शरण में भी अवश्य रहे हो, लेकिन हम परमात्मा को पहचान नहीं सके। परमात्मा की शरण में हम भक्ति युक्त तो हो गए, लेकिन सतलोक अपने निज स्थान नहीं पहुंच पाए, जिस कारण से वो पुण्यकर्मी प्राणी इस काल के लोक में बहुत से महत्वपूर्ण पदों को प्राप्त होता है और उसके पश्चात फिर से चौरासी लाख योनियों के चक्कर में पड़ जाता है। अब जैसे ये भक्ति, अब ये भक्ति काल चल रहा है, भक्ति युग है परमात्मा का निर्धारित किया हुआ, और इसमें अरबों खरबों की संख्या में मानव शरीरधारी प्राणी सतलोक जाएंगे। और अब भी जो कर्महीन इंसान फिसल गया इस मार्ग से, फिर वो असंख्यों युग तक लाइन पर नहीं आ सकेगा। तो क्या बताते हैं, लखबर सूरा जूझही। अब जैसे ये भक्ति काल चल रहा है, हजारों युग तक ये सत साधना चलेगी, और फिर इस भक्ति को करते हुए प्राणी बीच में कोई फिसल गए, भक्ति नहीं करी, बीच में छोड़ दिया, तो फिर वो आत्माएं इस काल के जाल में फंसी रह जाएंगी। और इसने यहाँ अपना एक धंधा चला रखा है, रेस्टोरेंट बना रखे हैं ऊपर के लोकों में। विष्णु जी ने अपने लोक में, ब्रह्मा जी ने अपने लोक में, शिव जी ने अपने लोक में, गणेश और दुर्गा ने, दुर्गा जी ने अपने लोकों में, और इस काल ने ब्रह्म लोक बना रखा है अपना रेस्टोरेंट। और ये भक्ति युक्त प्राणी वहां जाते हैं, अपनी ही पुण्य कमाई से वहां सर्व सुविधाएं प्राप्त करते हैं इस काल के लोक की। और जब इनके पुण्य समाप्त हो जाते हैं, ये पुण्य पटक दिए जाते हैं, कोई गधे की योनि में, कोई कुत्ते की योनि में।
और उसके बाद फिर भी मनुष्य शरीर जब कभी प्राप्त होता है तो उस पुण्यात्मा के अंदर फिर से तड़प भगवान की बनी ही रहती है। वो फिर से शुरू करता है, परमात्मा दयालु है, फिर उनका नियम है, विधान है, प्रत्येक युग में आते हैं, उनको नए सिरे से फिर चार्ज करते हैं। तो परमात्मा की शरण में आप जी ने बहुत अच्छी अच्छी साधनाएं की हैं। और जैसे लखबर सूरा जूझ ही एक सूरवीर होते हैं, सूरमा जिसे कहते हैं, ये बहुत बड़ी पुण्यकर्मी प्राणी होते हैं। सूरवीर वो होते हैं जो कभी अन्याय करते नहीं और अन्याय सहन नहीं करते, और जब भी कभी कोई युद्ध के मैदान में वो खड़े हो जाते हैं, या तो सामने वाले को मार डालते हैं या स्वयं कट टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, वो पीछे नहीं हटते। ये पुण्यकर्मी प्राणी के अंदर एक विशेष गुण होते हैं। लखबर सावत दे, बहुत से पहले के प्रमाण मिलते हैं कि जिस प्राणी, जिस व्यक्ति के हाथ घुटनों से नीचे तक जाते हों, उनको सावत देह युक्त कहा जाता है। वो भी बहुत पुण्यकर्मी प्राणी होता है, बहुत पुण्यकर्मी प्राणी होता है। उसके अंदर भी एक विशेष गुण होते हैं, बड़ा सहनशील होता है, कभी दुराचार करता नहीं, कोई अन्याय नहीं करता और ना ही किसी को करने देता है। और लखबर यति जहान में, यति जैसे सुखदेव ऋषि थे, वो बड़े यति थे, लेकिन भक्ति साधना ठीक नहीं थी उनकी, फिर भी वो गुण था उसके अंदर। राजा जनक के पास जब वो दीक्षा प्राप्त करने के लिए गए, राजा जनक जी ने उनकी परीक्षार्थ उनका आसन एक अलग कमरे में लगा दिया और उसकी सेवा के लिए एक नौकरानी भेज दी और नौकरानी को कुछ संकेत दे दिया, ऐसे ऐसे करना। नौकरानी उनको खाना खिला करके उन्हीं के बेड पर बैठ गई। सुखदेव ऋषि उस बेड के ऊपर आगे को सरक गया। लड़की और निकट जाने लगी तो बेड छोड़कर वो बाहर खड़ा हो गया और कहा, बहन, ए बेटी, आप बाहर जाइए, आप यहाँ ना रहिए।
जब उस लड़की ने जाके राजा जनक से बताया कि ये ऐसे ऐसे किया और ये महापुरुष बहुत ही सूचे हैं, तो वो यति कहलाता है। तो यहाँ परमात्मा कहते हैं लखबर सूरा जो जही, लखबर सावत दे और लखबर यति जहान में, तब सतगुरु शरणा ले। तो आप जी ऐसे ऐसे भी रहे हो, सदा ऐसे नहीं जैसे आज आप, आप कोई किसी रोग से पीड़ित है, कोई किसी टेंशन से ग्रस्त है, आप ऐसे नहीं थे। इस कलयुग ने हमारा सारा काम बिगाड़ दिया। इस काल भगवान ने हमें भक्तिहीन और संस्कारहीन कर दिया। फिर इसी के साथ साथ बताया है कि जो सत साधना नहीं करते, जिनको सतगुरु नहीं मिलते, उनके विषय में बताया है कि जैसे एक समय गोरखनाथ जी और परमेश्वर कबीर जी की गोष्ठी हुई थी और गोरखनाथ जी ने अपनी सिद्धि विधि दिखाई थी, परमात्मा ने उसकी सारी सिद्धि फेल करके और उसको फिर सेट किया था। गोरख जी को ये ज्ञान सुनाया था। गोरखनाथ जी इस ज्ञान से को ग्रहण करके वक्ता बन गए और इस ज्ञान के अंदर इतनी कसक है, प्रत्येक आत्मा इससे प्रभावित होती है जो दास आपको सुना रहा है। और कोई नालायक आदमी आप पे वक्ता बनकर फिर नाम देने लग गया तो वो अपने कर्म तो बिगाड़ता ही है और भी बहुत से प्राणियों का नाश करने का, उनके जीवन नाश करने का दोष भी अपने सिर पर ले जाता है। तो गोरखनाथ जी ने ऐसा ही किया। इस ज्ञान के आधार से लाखों लोगों को अपने पीछे लगाया, जिसमें बहुत से राजा लोग भी प्रभावित हुए, पर उसके पास ज्ञान नहीं था। ज्ञान मीन वो मंत्र नहीं था जिसका मोक्ष हो। ज्ञान अलग चीज है, समाधान मूल वस्तु है। तो यहाँ सूक्ष्म वेद में गरीबदास साहेब जी ने कहा है, परमात्मा से प्राप्त इस ज्ञान के आधार से कि गोरख से ज्ञानी गणे और सुखदेव जति जिहान और सीता सी बहु भारिया पर संत दूर स्थान। क्या बताते हैं कि गोरख जैसे ज्ञानी परमात्मा के इस ज्ञान में सुनकर बहुत से मिल जाएंगे और सुखदेव जैसे यति भी बहुत मिल जाएंगे जो अपनी नेक नीति से रहने वाले, और सीता जैसी सती बहन बहुत मिल जाएंगी पत्नी, लेकिन संत बड़ी मुश्किल से मिलेगा। गोरख से ज्ञानी गणे सुखदेव जति जहान और सीता सी बहु भारिया।
लेकिन संत दूर स्थान, संत के घर बहुत दूर है। तो पुण्यात्माओं, अभिमान ना समझना इस दास का। आज वर्तमान में आपको ये संत मिला है परमात्मा कबीर जी की दया से, आपके ऊपर विशेष रहम किया परमात्मा ने। इस रजा को बनाए रखना, बिगाड़ना नहीं। बिगाड़ते देर नहीं लगती, बनते बहुत समय लगता है। तो पुण्यात्माओं, ये वो समय चल रहा है जो पूर्व में निर्धारित किया गया था परमात्मा द्वारा। आज आपको थोड़ा सा ज्ञान सुनाएंगे। परमेश्वर कबीर जी ने अपने द्वारा रची हुई सृष्टि को अपनी प्यारी आत्मा धर्मदास जी को सुनाया। पुण्यात्माओं, आप जी को इस दास के इन इस ज्ञान से जो परमात्मा कबीर जी द्वारा दिया हुआ ज्ञान है, उसके आधार से इतना तो आभास हो चुका है। जैसे ज्ञान गंगा नामक पुस्तक को भी पढ़ा, सत्संग भी सुनते रहते हो कि न तो ब्रह्मा जी को ज्ञान, न विष्णु जी को ज्ञान, न शंकर भगवान और देवी और ब्रह्म को कंप्लीट स्पिरिचुअल नॉलेज इनको भी नहीं है। क्योंकि अपने द्वारा रची हुई सृष्टि को परमात्मा स्वयं ही आकर बताते हैं और परमेश्वर चारों युगों में आते हैं, अपने द्वारा रची हुई सृष्टि को स्वयं ही ज्ञान कराते हैं, वही सही सही बताते हैं। उन्होंने 600 वर्ष पहले अपनी प्यारी आत्मा धर्मदास जी से कहा था कि धर्मदास जी, जब तक ये मानव, ये प्राणी मेरे द्वारा रची हुई सृष्टि के इस ज्ञान को ठीक से नहीं समझेंगे, तब तक ये कोई भी अध्यात्म ज्ञान ग्रहण नहीं कर सकते और न ही इनको किसी भी अध्यात्म ग्रंथ का कोई सिर पैर पता लग सकता। तो ये जो सृष्टि रचना है, ये एक मास्टर की है आध्यात्मिक इस मार्ग को समझने के लिए। तो परमात्मा ने 600 वर्ष पहले आकर बताया था अपने प्यारी आत्मा धर्मदास जी को कि सृष्टि रचना कैसे की मैंने और आप जी यहाँ इस काल के जाल में कैसे फंस गए, आपकी क्या हालत है, कोई जीवन है आपका? भले ही हम देखम देखा एक दूसरे को देख कर यहाँ टाइम पास कर रहे हैं और अज्ञानता के कारण हम अपने आप को बहुत चतुर भी समझ बैठे हैं, क्योंकि थोड़ी सी शिक्षा होगी, कोई डॉक्टर बन गया, कोई इंजीनियर, कोई राजनेता बन गया, कोई वकील, एडवोकेट, कोई जज बन गया, और हम अपने आप को घना इंटेलिजेंट और चतुर मान बैठे। हम आज भी चाहे कुछ भी कितनी ही एजुकेशन आपके पास है, आप केवल जीव हैं। हम सभी अभी तक जीव हैं और जीव की कोई औकात नहीं है। आज मृत्यु हो जाती है, चाहे राष्ट्रपति बना हो, कल गधा बन जाएगा जो भक्ति नहीं करता, तो खाक पर बूता यहाँ की। इसलिए जब तक हमने अपना यथात्म ज्ञान अच्छी तरह समझ में नहीं आएगा, जिसकी जानकारी नहीं होगी, तो हम ऐसे ही भटकते रहेंगे और कोई भी हमें भ्रमित कर देगा। कबीर साहब कहते हैं कि ज्ञान संपूर्ण हुआ नहीं, हृदय नहीं छिदाया, इस देखा देखी भक्ति का रंग नहीं ठहरा। अब परमात्मा एक सब मानते हैं। जब परमात्मा एक है तो उसके पाने का मार्ग भी एक ही है, अनेक नहीं हो सकते। तो फिर ये नाना धर्म कैसे बन गए, ये भिन्न भिन्न पंथ और मार्गदर्शक कैसे पनप गए? क्योंकि हमें ज्ञान नहीं, इन्होंने हमारा अंडोला बना रखा है, इन्होंने हमारा साइकिल बना रखा है। अब एक संत के पास जाते हैं, वो इतने चतुर हो ही जाते हैं ज्ञान अटपट करके कि आम जनसाधारण को वो मूर्ख बना ही सकते हैं, भ्रमित कर ही सकते हैं। तो हम कभी किसी संत के पास गए, कभी किसी पंथ में, कभी कभी कोई मजहब ग्रहण किया, लेकिन अब अब तक हम यही भटक रहे हैं, क्योंकि हमें सृष्टि रचना का और यथात्म ज्ञान और सतगुरु नहीं मिले, जिस कारण से हम अपना मानव जीवन असंख्यों बार बर्बाद करके, नष्ट करके और एक हारे हुए जुआरी की तरह हाथ झाड़ के चले गए। अब पुण्यात्माओं, आपके ऊपर रहम किया दाता ने।
और अब भी नहीं पहचानोगे इस गंदे लोक को, क्योंकि एजुकेशन आपके पास है, इतना समझदार आपको बना दिया है कि आप आसानी से अपना भला और बुरा खूब सोच सकते हैं। और सदग्रंथों में प्रमाण परमात्मा के ये दास आपके रूबरू कर ही रहा है, जो आज तक के ऋषि महर्षि मंडलेश्वरों को ये नहीं प्राप्त हुए। तो सबसे पहले केवल परमात्मा थे, सत्य पुरुष थे, अविनाशी परमात्मा कबीर भगवान थे। उस परमेश्वर का ओरिजिनल नाम जो है कबीर देव है। वेदों में उसे कबीर देव कहते हैं और हम अपनी मातृभाषा में उसे कबीर कहने लगे। कबीर देव माने साहब परमेश्वर। और कुरान शरीफ के अंदर उसी परमात्मा को अल्लाह कबीर कहते हैं। अल्लाह अकबर, अकबीर, ये अपभ्रंश शब्द है। अल्लाह कबीर है। अल्लाह माने परमात्मा, साहब कबीर माने कबीर। ऐसे ही उस परमात्मा ने सबसे पहले ऊपर का अकय लोक रचा, जिसको अनामी लोक भी कहते हैं। और उसके पश्चात परमात्मा ने नीचे के तीन लोक और रचे और प्रत्येक लोक में परमेश्वर ने अपने ही भिन्न भिन्न रूप बनाए और प्रत्येक लोक के अंदर एक बहुत बड़ा गुम्बद है, बहुत बड़ा सुंदर एक मंदिर नुमा स्थान है। उसके बीच में परमात्मा ने अपना तख्त बनाया है, सिंहासन बनाया है, उसके ऊपर वो विराजमान है। सिर पे मुकुट है, ऊपर श्वेत छत्र है और परमात्मा के प्रत्येक लोक में परमात्मा की बॉडी का जो लाइट है, परमात्मा के शरीर का जो प्रकाश है, उसमें प्रत्येक लोक में अंतर है। सतलोक के अंदर परमात्मा के कबीर परमेश्वर जी सत्यपुरुष के एक रोमकूप में जैसे छिद्र है बालों का, इसके करोड़ सूर्य मिला दे करोड़ चंद्रमा, इतना नूर है पूरी बॉडी का। यानी एक रोमकूप का इतना है तो पूरी बॉडी का कितना होगा ये हिसाब लगाएं। और उसके बाद ऊपर अलख लोक है, उसके अंदर परमात्मा के ऐसे सिंहासन पर विराजमान है और वहां उनके शरीर की जो शोभा है वो एक रोमकूप में अरब सूर्य और इतने चंद्रमा दोनों मिला दे तो भी परमात्मा के एक रोम की, रोमकूप की जो रोशनी है वो तेज है। उसके बाद अगम लोक है। अगम लोक के अंदर परमात्मा के एक रोमकूप की रोशनी खरब सूर्य के तुल्य है। एक रोमकूप की सारी बॉडी की कितनी होगी आप हिसाब लगाएं। उसके बाद जो अकय लोक में परमात्मा विराजमान है तो उनके एक रोमकूप की जो रोशनी है शंख सूर्य, नील पद्म शंख सूर्य जितने प्रकाश है। सतलोक के अंदर परमात्मा ने सबसे पहले सृष्टि रचना की है। परमेश्वर कबीर जी ने आदरणीय धर्मदास साहिब जी को बताया, तो वो ज्ञानदास अपने शब्दों में आपके रूबरू करेगा। सबसे पहले परमात्मा ने एक वचन से सोलह द्वीपों की रचना की सत्यलोक में, और फिर परमेश्वर ने अपने वचन से सोलह सुत उत्पन्न किए, सोलह पुत्र, प्रत्येक को एक एक द्वीप में रहने का आदेश दिया। कुछ समय उपरांत परमात्मा ने अपने उन्हीं सोलह उत्पन्न पुत्रों में से, जिनमें से एक अचिंत है, उसका नाम अचिंत है, उससे कहा कि आप सृष्टि रचना करें, और परमात्मा ने उसको शक्ति दे दी, वचन दे दिया, आशीर्वाद दे दिया। अचिंत ने अपने वचन से अक्षर पुरुष की उत्पत्ति की और परमात्मा ने सतलोक के अंदर एक मानसरोवर की रचना भी उन द्वीपों के साथ ही की। और छोटे-छोटे सरोवर तो सभी लोकों द्वीपों में बनाए ही जाते हैं। तो अक्षर पुरुष स्नान करने के लिए उस मानसरोवर में चले गए। तो पुण्यात्मा वहां श्वासों से शरीर नहीं है, तो वहां जाकर के उसने पहले स्नान किया, फिर उस शीतल जल के अंदर आनंद से लेट गए, निंद्रा आ गई। काफी समय तक वो बाहर नहीं आए। अचिंत ने परमेश्वर से कहा कि परमात्मा, अक्षर पुरुष उठ नहीं रहा है और मैं सृष्टि रचने में हेल्पलेस हूं, विवश हूं, जब तक वो सरोवर से बाहर नहीं आएगा। तब परमात्मा ने कहा कि बेटा, मैंने आपको इसलिए ये सृष्टि रचने के लिए कहा था और मुझे मालूम था कि आप नहीं कर सकते, लेकिन बीच में आपके कर्म बिगड़ जाते, आप सभी अपनी महिमा की भूख में कहीं गड़बड़ ना कर देते, इसलिए समर्थ का काम समर्थ ही कर सकता है, आगे से सावधान रहना पुत्र। यानी इस झटके से उन सभी जितने भी पुत्र थे जब तक उत्पन्न हुए थे।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
सर नमस्कार।
नमस्कार सर,
सर क्या नाम है आपका?
हमारा नाम गोपीराम पाल है,
गोपीराम जी, कहाँ से आए हैं आप?
डिस्ट्रिक्ट जालौन, ग्राम सरैनी, तहसील कालपी, उत्तर प्रदेश से।
सर, संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में आने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
एक वैष्णव पंथी संत से हमने दीक्षा ली थी। वो शंकर भगवान, विष्णु जी के और हनुमान जी की पूजा बताते थे। विशेषकर उन्होंने रामायण और गीता का अध्ययन बताया था। गीता और रामायण का विशेष अध्ययन करने से हम रामायण, जो अखंड रामायण होती है, उसके पाठी बन गए थे।
सर, आपने इतनी पूजाएं की है, अखंड पाठ किए हैं, गीता जी का अध्ययन किया है, तो सर हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि इतनी सारी साधना करते करते भी आप संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में क्यों गए?
इतनी भक्ति करने के बाद हमको बवासीर खूनी हो गई, तो हम इतने परेशान हो गए कि भगत जी बैठ नहीं पाते थे, दर्द होता था। तो हमको ज्ञान गंगा पुस्तक प्रचार में जो यहाँ से गए संत रामपाल दास महाराज जी के शिष्य, तो हमने ज्ञान गंगा वहाँ ली। जब ज्ञान गंगा को पढ़ा तो उसमें भक्तों के कुछ जो कर, संत रामपाल जी महाराज से जो आराम उनको मिले थे वो उसमें हमने पढ़े, तो हमने देखा कि ये वास्तव में सही है, यहाँ हमको जाना चाहिए, जो हमारा बवासीर ठीक हो जाए। कई एक डॉक्टरों से इसके पहले हमने इलाज भी करा रखा था, लेकिन वो जितनी देर दवाई खाते थे आराम रहता था और खून चलता रहता था। लेकिन जब यहाँ हम गुरु जी की संत रामपाल दास महाराज जी की से उपदेश लिया, उसी दिन से आज तक कोई बवासीर की शिकायत नहीं है।
सर, आपने वैष्णव पंथी संत से नाम दीक्षा ले रखी थी, आपने गीता और रामायण का पाठ करने में अपना जीवन बिता दिया, लेकिन सर संत रामपाल जी महाराज जी का ज्ञान भी अद्वितीय अविरल बताया जाता है। आपने जब संत रामपाल जी महाराज जी का ज्ञान सुना तो आपको कैसा लगा?
उनका ज्ञान जो है वास्तव में यथार्थ जो मनुष्य का साधन धाम मोक्ष कर द्वारा है, मोक्ष दिलाने वाली वो हमको लालसा थी। रामायण उसमें पढ़ने से ज्ञान हुआ था कि परमात्मा कौन है। तो परमात्मा जब हमने ज्ञान गंगा का अध्ययन किया और संत रामपाल दास महाराज जी ने सृष्टि रचना सुना के और ये बताया कि ब्रह्मा विष्णु महेश से भी आगे ब्रह्म परब्रह्म और पूर्ण ब्रह्म है, ये तीन शक्तियां हैं। और वेद शास्त्र से और गीता से ये सिद्ध कर दिया कि पूर्ण परमात्मा जो है वो सशरीर आता है और सशरीर चला जाता है। तो वो किसी माता के गर्भ से न, जन्म नहीं लेता। तो जब माता के गर्भ से जन्म नहीं लेता है तो उसकी जो परवरिश की लीला है वो कुंवारी गाय के दूध से होती है, जो कि ऋग्वेद मंडल नौ सूत्र एक मंत्र नौ में है, अभी अधन्या धेनु, यानी बिना धनाई गाय के दूध से उसकी परवरिश की होती है। और परमात्मा जो कबीर परमेश्वर मगहर से संत रामपाल दास जी ने बताया कि जो सतलोक गए हैं, जो कि मैं शरीर से शरीर चले गए हैं, उनके जाने के बाद वहाँ जो फूल और चद्दर ओढ़ के पड़े थे फूलों पर, तो केवल फूल रह गए थे, वहाँ उनका शरीर नहीं मिला। तो इसलिए संत रामपाल दास महाराज जी का ज्ञान मुझे अद्वितीय और बहुत अच्छा लगा।
सर, संत रामपाल जी महाराज कबीर साहब को परमात्मा मानते हैं, ये हम भली भांति जानते हैं। लेकिन सर, इसके अलावा एक और अनोखी बात है जो आज के समाज में चर्चा का विषय बनी हुई है कि संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेते ही लोगों के कष्ट दूर हो जाते हैं, उनकी समस्याएं दूर हो जाती है, उनके दुख दूर हो जाते हैं, उनका नशा छूट जाता है। तो सर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे क्या आपके साथ भी ऐसा कोई अनुभव हुआ?
हाँ, नशा तो एक ऐसी बात है, हम भी गुटखा खाते थे, तम्बाकू खाते थे, लेकिन जिस दिन से संत रामपाल दास महाराज जी से उपदेश लिया है उस दिन से आज तक कोई भी नशा नहीं किया है। गुटखा है, तम्बाकू है, ये हमने बिल्कुल नहीं खाई है। इसके बाद मुझे बवासीर की शिकायत थी, जो कि ब्लड निकलता था, और कई एक उपदेश लेने के पहले हमने कई एक डॉक्टरों से इलाज भी करवा रखा था, लेकिन संत रामपाल महाराज जी की जब से हमने दीक्षा ली है तो यहाँ लेते ही एक दूसरे बार हाजिरी एक महीने के बाद आए हैं तो बिल्कुल मेरी बवासीर समाप्त हो चुकी थी। हाँ, दूसरी बात, हमने एक बार चना का दवाई छिड़की थी, तो वो दवाई चने हमने चुन लिए, तो चुन लिए खा लिए, तो रात में हमारा गला सूज गया, यानी श्वास अवरुद्ध हो गई, आंखें छप गई, बिल्कुल मैल हो गया। जब हम डॉक्टर के पास गए तो उसने बताया कि आपने पॉइजन खाया है।
तो हमने वो बताया कि चने खा लिए थे, तो बोले आप बच कैसे गए? तो हमने कहा हम संत रामपाल दास महाराज जी की शरण में हम मर नहीं मर सकते हैं, परमात्मा हमारी उम्र भी बढ़ा देते हैं। संत रामपाल दास महाराज जी ने ही हमको जीवन दान दिया है, ये हमने डॉक्टर को बतलाया। मेरे भक्तमती थी, भक्तमती को ब्लड मुँह से एक बार निकला है, तो हमने पहले दिखाया वहाँ डॉक्टरों को, अन्य को चेकअप भी कराया, तो उन्होंने कैंसर की शिकायत बताई। कैंसर की शिकायत बताई तो हमने वहाँ इलाज कराते रहे, लेकिन वो उनको आराम नहीं हुआ। लेकिन संत रामपाल हम जुड़ चुके थे, इसके एक महीने एक साल बाद हमने उनसे कहा कि चलिए अब परमात्मा स्वरूप संत रामपाल दास महाराज जी आ चुके हैं, उनसे उपदेश लीजिए। तो उन्होंने आकर के भी संत रामपाल दास महाराज जी से उपदेश लिया। हमने अरदास लगाई, परमात्मा ने कहा कि बेटा सुमरण करो तो ठीक हो जाएगा, और यही हुआ भगत जी। तीसरे चौथे महीने में बिल्कुल पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं, आज तक कोई शिकायत उनको ब्लड की नहीं आई। इसी प्रकार से मेरी पुत्रवधू थी, पुत्रवधू को यहाँ गिल्ठी पड़ गई भगत जी, यहाँ मोटी मोटी सी सूजन सी हो गई, तो अन्न वो जुड़ी नहीं है। उसके मायके वाले हैं वो झाड़ फूँक बिस्बेल जाने क्या बसती है उसमें चिपटे रहे, तो उन्होंने तीन चार महीने यही इलाज कराया, कोई आराम नहीं हुआ। तो हमने कही कि तुम कुछ नहीं करा पाओगे, अब हमको इसको इलाज कराने दो। तो हमने संत रामपाल महाराज जी का जहाँ दंडवत प्रणाम स्थल बनाए हैं वहाँ दंडवत प्रणाम करके हम ले गए, और सरकारी अस्पताल में उनके भरोसे से हमने केवल एक रुपए के पर्चे में उन्होंने चेकअप किया और आज पूरे रूप से स्वस्थ हैं, उसके सब पटा गए।
सर, जैसा कि आपने बताया कि आप काफ़ी समय से नशा करते थे, और सर नशा एक ऐसी चीज़ है कि लोग काफ़ी कोशिश करने के बाद भी आज के समय में छोड़ नहीं पाते। लोग काफ़ी प्रयासों के बाद, मेडिकल ट्रीटमेंट के बाद भी अपना नशा नहीं छोड़ पाते। तो सर, संत रामपाल जी महाराज जी ऐसा क्या इलाज करते हैं कि जो भी उनसे नाम दीक्षा लेता है वो नशा छोड़ देता है?
संत रामपाल दास महाराज जी ना तो कोई झाड़ फूक करते हैं, वो भक्ति मार्ग के यथार्थ मंत्र देते हैं, जो कि सत शास्त्रों से प्रमाणित एवं पूर्ण मंत्र हैं। पूरा गुरु सोई कहावे, दो अक्षर का भेद बतावे, एक छुड़ावे एक लखावे, तब प्राणी निज घर को जावे। तो वो पूर्ण मंत्र है, दो अक्षर का जो सतनाम है और सार नाम है, ये मंत्र सतगुरु रामपाल दास जी संसार में देते हैं और आज तक किसी के पास नहीं है। तो वो वेद पुराण शास्त्रों के जब मंत्र देते हैं, उनके आशीर्वाद से संत रामपाल दास महाराज जी की कृपा से वो नशा और सब ये बीमारियां मंत्र की जाप से ही खत्म होती हैं।
सर, आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भगत समाज को संदेश क्या प्रार्थना ही करते हैं कि भगत समाज यदि सही भक्ति और यथार्थ परमात्मा की भक्ति करना चाहता है और जो कहा है साधन धाम मोक्ष कर द्वारा पाए न जेहि परलोक समारा, जो मोक्ष चाहता है, जो तत्वदर्शी संत के पास मिलने के पास, उसे दंडवत प्रणाम करने के पास वो वो उपदेश देता है जो सतनाम और सारनाम है, इससे ही मोक्ष हो सकता है। तो वो संत रामपाल दास जी महाराज जी के पास हैं, वहाँ आकर के सतनाम और सारनाम प्राप्त करके इस आवागमन के मरण और जीवन के कठिन दुख को निवारण के लिए केवल संत रामपाल दास महाराज जी से उपदेश लेकर अपना मोक्ष करा सकते हैं।
जी धन्यवाद।
नमस्कार साहब।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।